नमस्कार सर, कैसे हैं आप?
बस ठीक सर।
सर एक बार आपका पूरा नाम बताएं हमारे सभी दर्शकों को।
मेरा नाम Prakaash Rajiv Patel हूँ और मैं उदयपुर का रहने वाला हूँ।
ओके। ओके, और अभी जहाँ पर आपने घोड़े घोड़ी रख रखे हैं ये कौन सी जगह है?
जी। ये उदयपुर से 20 किलोमीटर आगे है, नियर एयरपोर्ट और सांगवा गांव है खेवली के पास।
ओके। खेमली के पास सांगवा गांव है।
जी।
और प्रकाश जी अगर बात करें तो अपने पास अभी कितने घोड़े घोड़ी रख रखे हैं आपने?
फ़िलहाल सर दो है।
ओके, दो रख रखे हैं।
जी।
और अगर अगर बात करें आपके हाथ में जो अभी घोड़ी है इसके बारे में बताएं आप, इसकी क्या डिटेल है?
जी। ये लेजेंडरी घोड़ा प्रभात जो पहले राजस्थान में था, अभी पंजाब में काला कांटा वालों के पास, प्रभात की बेटी है सर डायरेक्ट।
हम्म हम्म। ओके। अच्छा, प्रभात की डायरेक्ट बेटी है।
जी।
तो इसकी डिटेल क्या है? आपने खुद पहले आपके पास घोड़ी थी या फिर आपने बच्ची परचेस की?
सर मेरे अंकल हैं, पास में रहते हैं तुर्किया गांव में, लोगर जी।
ओके।
तो उनके पास पुरानी अच्छी मेयर थी जो शादियों में चलती थी।
ओके।
फिर हमने ब्रीड करवाई उसको, कुमेद कलर की घोड़ी थी वो, इसकी माँ।
ओके। ओके।
फिर ये बच्ची हुई सर।
अच्छा, फिर ये बच्ची हुई। तो फिर आपने उनसे कब ली थी ये?
हाँ। ये कोरोना में सर मैं उदयपुर से इधर फार्म में शिफ्ट हो गया था, उसके बाद उन्होंने मेरे को दे दी थी।
अच्छा जी। अच्छा, कोरोना में आप इधर फार्म पे शिफ्ट हो गए, फिर आपने खरीदी है।
खरीदी नहीं सर, उन्होंने दे दी, सेवा करो एज ए हमारे उनमें कोई ऐसा नहीं है।
अच्छा। अच्छा, इसकी माँ की अगर बात करें तो उसका क्या कलर है और क्या डिटेल थी?
हाँ सर, सिक्सटी वन एंड हाफ की उसकी मदर थी और कुमेद की, कुमेद कलर की थी, बहुत अच्छी घोड़ी थी।
हम्म हम्म। अच्छा।
फेस पतला जो इसकी माँ की तरफ से आया है इसका, मनिया जो पतला है ये कैरेक्टर इसकी माँ में था।
अच्छा अच्छा। हाँ हाँ। अच्छा।
और इसका एक भाई है मदर साइड से, जो आप ध्यान होगा हुजेपा भाई हैं डूंगरपुर, वहाँ पे एक पान तिलक का एक स्टेलियन है नया, वो इसका मदर साइड से सगा भाई है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हाँ हाँ हाँ। हाँ हाँ। बिल्कुल नया स्टाइल। अच्छा, मदर साइड से सगा भाई है।
हाँ जी।
उसका ऑस्ट्रेलियन का नाम थोड़ा सा आपको
और हाँ वो थोड़ा उर्दू टाइप है नाम।
ओके, उसका नाम आपने
हाँ और जो ए एच स्टोर फार्म पे राजा घोड़ा है, शायद उसका बच्चा है वो, नाइन्टी नाइन परसेंट।
हाँ हाँ हाँ। अच्छा, उसका बच्चा। अच्छा।
हाँ देवली लाइन का ही बच्चा है इसका भाई।
अच्छा, और इसके मदर की बात करें वो अभी है लाइव?
हाँ सर, वो सर शायद दिनेश जी पटेल कर के पास देखी थी दो साल पहले मैंने, अब फ़िलहाल उनके पास है नहीं, मेरे उनसे संपर्क नहीं है अभी।
वो किन के पास है? अच्छा। अच्छा।
जी हमने बेच दी थी, हमने उनको बेची थी गणेश जी जो खेमपुर वाले मैजिक घोड़े वाले, उनको दी थी।
अच्छा, तो आपने इस बच्ची अच्छा अच्छा अच्छा।
चलो हाँ
अच्छा, उनको दी थी। और अगर अभी बात करें जो आपने जो अभी ये घोड़ी हो गई, इसका क्या नाम रखा आपने और क्या इसके थोड़ी सी और आप बताएं।
सर, इसका नाम भूमि है।
अच्छा, भूमि रखा आपने।
हाँ
और अगर भूमि की बात करें तो अभी तक कितने बच्चे बच्ची दे दिए इसने?
जी सर, फर्स्ट सम्राट की बच्ची दी है और बहुत अच्छे घोड़े पर ठान लेके आई है।
ओके। अच्छा।
जो कैरेक्टर सम्राट घोड़े में है वो के वो इसकी सेम कॉपी दे दी बच्ची में।
हाँ हाँ। अच्छा, तो अभी जो अपने हाथ में ये जो बच्ची आई है ये अभी ये सम्राट की है, इसकी क्या डिटेल है थोड़ी और इसके बारे में, कितने महीने की हो गई है ये?
हाँ सम्राट की बच्ची सर सोलह सत्रह महीने की हुई अभी।
सोलह सत्रह महीने की हो गई है।
जी हाँ।
अच्छा, और ये जो घोड़ी है आपने जैसे इस बच्ची को भूमि को बड़ी की और फिर आपने सम्राट करवाया था।
हाँ ब्रीड करवाया। जी
सम्राट अभी जैसे रजनीश जी के पास है, रजनीश जी मिश्रा।
नहीं, सम्राट का फादर रजनीश जी के पास है, मार्स घोड़ा बरकाना वाला।
ओके, सॉरी भूल गया मैं, मार्स घोड़ा मिश्रा जी के पास है।
जी वो उनका मार्च का बच्चा है नीरज भाई पटेल और निकुंज भाई है ना, ब्राइट स्टूड फार्म मेहसाना में, उनके पास है सर।
हाँ हाँ। हाँ हाँ हाँ। हाँ हाँ हाँ।
वो बच्चा मैंने दो दांत या मिल्क तीत में देखा था रिंग में।
ओके।
उस समय मेरे पास कोई घोड़ा घोड़ी नहीं था।
अच्छा अच्छा।
उस घोड़े से मुझे इतना अटैचमेंट हुआ कि यार ऐसा, यानी एक बार देखते ही दिल में उतरा वो घोड़ा।
हाँ हाँ। बिल्कुल बिल्कुल।
और फिर पता नहीं ये घोड़ी आ गई, भाग्य हो गया और उसी से मैटिंग कराई, उसकी, उसी की बच्ची अपन को प्राप्त हो गई सर।
अच्छा उसी के बच्चे अपने पास आ गए।
हाँ।
ये तो मन में जो इच्छा है वो there is a will there is a way.
हाँ सर, मुझे मालूम भी नहीं था कि मेरे पास घोड़ा घोड़ी लूँगा भी या नहीं लूँगा। मुझे कोई कंफर्म भी नहीं था कि घोड़ी भी भाग्य से आ गई और जो घोड़ा पसंद था उसकी बच्ची मेरे घर पे आ गई सर।
सही बात है। अरे वाह। हाँ हाँ। अच्छा उसकी बच्चे अपने पास आ गई।
जी सर।
अभी अगर बात करें भूमि को, आपने वापस किसी से प्रेग्नेंट करवा रखा है?
हाँ चेतक से करवाया जो सकरावास में सीताराम जी है ना, हाँ पुराना घोड़ा बहुत अच्छा, उससे ब्लैक कलर का घोड़ा है।
अच्छा अच्छा सीताराम जी वाला घोड़ा। हाँ हाँ हाँ। ओके। तो अभी कितने महीने की प्रेग्नेंट है ये?
सर ये है अभी दस एक महीने की है, द, दस महीना रनिंग चल रहा है।
दस एक महीने की प्रेग्नेंट। अच्छा दस महीना रनिंग चल रहा है।
हाँ
मतलब आते दिनों में आपके पास एक और रिजल्ट आ जाएगा।
जी सर, भगवान ने चाहा तो।
नहीं नहीं, बढ़िया बढ़िया है राजीव भैया। तो अगर अभी समझे तो और भी आगे आपका क्या प्लान है आपके घोड़ों घोड़ी में?
ये है कि सर माँ बेटी से ब्रीडिंग करेंगे, अगर फार्म आगे बढ़ाना चाहेंगे हम तो इन दोनों को होल्ड रखेंगे हम, बाहर से परचेज नहीं करेंगे, खुद पैदा करेंगे।
हम्म हम्म। अच्छा इन दोनों ठीक है। हम्म
और अपने पास दोनों स्ट्रॉन्ग लाइन है सर।
हम्म। स्ट्रॉन्ग ब्लड लाइन हो गई है।
प्रभात की है ये और वो सम्राट की, उस उसमें कितना खून मिक्स है जी।
हम्म हम्म। वो वरकाना लाइन हो गई जैसे।
उसमें सर सेम करेक्टर सम्राट के हैं, लंबी गर्दन, फेस पतला, कान बहुत अच्छे हैं, उसमें भगवान ने कोई कमी नहीं रखी जी।
हम्म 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 हम्म। उसमें कोई कमी नहीं रखी है। तो अपने ये वैसे वापस दस महीने की प्रेग्नेंट हो गई है।
हाँ
तो प्रकाश, आपको ये शौक बचपन से था घोड़ों का या फिर लाने के बाद आपको लगा यार मज़ा आ रहा है?
सर, शौक बचपन में था, पता नहीं शादियों में जाते थे, सभी बच्चे मिठाई विठाई खाने में व्यस्त रहते थे, मैं घोड़े वाले के पास पहुंच जाता था।
हम्म हम्म। ओके।
वहाँ पूछता था कि ये क्या, क्या घोड़ा है, कैसा है, क्या होता है इसमें, दोस्ती करता था घोड़े वाले से।
हाँ हाँ। हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
तो
तो दोस्ती के लिए क्या करते थे आप?
बस जाके खड़े होते थे, फिर धीरे धीरे बातचीत निकालते थे, फिर वहाँ डिटेल लेते थे उस समय भी जी।
हाँ हाँ। हाँ हाँ हाँ। अच्छा। तो अभी तो मैंने सुना आपके कहीं बाहर जाने का प्लान भी है, फिर घोड़े घोड़ी कैसे क्या रहेंगे?
सर चल रहा है, सभी मित्र लोग मना कर रहे हैं, फिर देखते हैं सर।
हम्म हम्म। हाँ हाँ हाँ। कि क्या बनता है काम आगे?
हाँ ऐसा कोई नेसेसरी भी नहीं है जाना, यही अपनी दुनिया है।
हाँ हाँ हाँ। अपनी दुनिया ये।
और शायद मैंने अप्लाई किया था तभी मुझे थोड़ा पेन हो रहा था, इनसे दूर कैसे रहूँगा मैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
जी सर।
तो अभी आगे का प्लान भी वैसे एक बार के लिए यही है आपका।
हाँ जी सर।
तो अभी अगर समझे तो आपने उदयपुर में इतना समय बिताया, लेजेंडरी टाइम में आप किन किन से ऐसी आपकी मुलाकात हुई थी पुराने टाइम में?
जी सर, मैं घोड़ा तो अभी तीन चार साल से मेरे पास है, पर मैं टच से, घोड़े के टच में हूँ आप समझ लो 2014 से।
अच्छा 2014 से।
हाँ, सबसे पहले पठान साहब से मेरी मुलाकात हुई, जो राजस्थान और ऑल इंडिया में नामचीन आदमी है, यूसुफ भाई पठान, उनके फादर, जो सभी लोग एक्टर लोग भी उनको जानते हैं आज की तारीख में, मिथुन, राजकुमार, सब उनके घर।
ओके। बिल्कुल। हम्म हम्म। ओके। ओके। ऐसी क्या स्पेशलिस्ट थी उन्होंने जो जो औरों से अलग दिखती थी?
सर घोड़े की पूंछ से लेके ऊपर कान तक उनको एक एक पार्ट का नॉलेज और एक एक बीमारी का उनके पास इलाज है।
हम्म हम्म हम्म। अच्छा।
आज उनके घर में सर आज से नहीं तीन सौ साल से घोड़े होंगे।
ओके तीन सौ साल से घोड़े थे।
हाँ कई पीढ़ियाँ गुजर गई। आप समझ लो कि सर उनको कितना नॉलेज होगा।
बिल्कुल।
आज तो पाँच साल में भी आदमी बहुत ज्ञानी हो जाता है।
हम्म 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 हम्म। सही बात है।
समझ लो सर तो उनको कई पीढ़ियाँ गुजर गई सर तो हाँ सर।
पीढ़ियों से घोड़े रख रहे हैं तो उनके साथ आपने समय बिताया हुआ है।
मैं उन्होंने उनसे सर मैं मैं आज भी कहीं फंसता हूँ तो उनसे डिस्कस करता हूँ किसी भी बारे में और मान लो कि एक एक जो वो चीज़ बनाते हैं वो कारगर ही होती है, कोई दवाई से लेके, खुराक से लेके और बाकी जैन साहब भी हैं, जैन का साहब से मैं टच में हूँ और नए नए लोग आते रहे और मेरे एक दोस्त है गंगानगर के अनिल मैया उनसे भी काफ़ी सीखने को मिला।
हाँ हाँ। हम्म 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 ओके।
फिर जो जो सर्कल बढ़ता रहा, टच होते रहे, सीपी बनना मिले, उनसे भी डिस्कस होती है, यानी कि जो मिले उनसे बहुत अच्छा सीखने को मिला और मैं चाहता हूँ सीखता ही रहूँ।
हाँ हाँ हाँ। ओके। हम्म हम्म। अच्छा सीखते ही रहे।
हम, मैं तो जानता हूँ कि मैं अभी ज़ीरो हूँ और लाइफ टाइम तक सीखूँगा सर।
पठान साहब की कोई खास बात जो आपको हमेशा यूँ लगती है कि यार ये बात सही में
सर घोड़ों का माहिर आदमी है, दूसरा दिल से रखते हैं, कोई मिलावट नहीं।
हम्म हम्म। हम्म
आधी रात को भी फ़ोन करो तैयार है।
तैयार है। तो उन्होंने वो चीज़ें दी है।
सर मैंने उनके एक जब उदयपुर रहता था एक दिन ऐसा नहीं रहता होगा कि मैं उनसे नहीं मिलता हूँ।
बिल्कुल बिल्कुल।
और बहुत अच्छा मेंटेनेंस है उनका घोड़ा का भी। उदयपुर में चाहे वो अभी ब्लड लाइन में नहीं है, शादियों में काम है, पर शादियों के काम में भी किंग है।
हाँ हाँ हाँ। किंग है वो।
ऐसी ऐसी नौकरियाँ और ऐसा उनका मैनेजमेंट सर।
मैनेजमेंट है। व्यवस्थित रख रखे और मतलब भारी काम कर रखा है।
हाँ, मैंने अभी तक नहीं देखा कि उनका, मैं सात साल आठ साल से उनके घर पे गया हूँ कि किसी घोड़े को बहुत ज़्यादा कोई प्रॉब्लम हुई हो। हाँ हाँ, एक गुलजार घोड़ा था उनका, बीस साल का, उनके घर पे आप समझ लो बच्चे टाइप खड़ा हुआ।
ओके मतलब इतना सिक्योर काम है। बढ़िया है जी तो। हाँ हाँ। अच्छा।
हाँ, अभी उन्होंने किसी को गिफ्ट कर दिया होगा साल दो साल से।
हाँ हाँ हाँ। ओके। अच्छा वो बाकी उस टाइम
बीस बीस साल पुराने घोड़े भी रहना सर, वो भी शा हाँ शादियों का काम है अच्छा बहुत उनका।
भारी घोड़ियाँ रख रखी है और उन्होंने। शादियों काम है और बारी बारी घोड़ियाँ रख रखी है।
शूटिंग में जो उदयपुर में आज से दस पंद्रह साल पहले जो शूटिंग होती थी वो उनके घोड़ों के बिना अधूरी है।
हम्म हम्म। अच्छा।
सब शूटिंग उन उन्हीं के घोड़ों से।
उन्हीं के घोड़ों वैसे यूज़ होते थे।
जी, अमिताभ बच्चन से लेके डेनी तक सब बैठे हैं उनके घोड़ों पे। हम्म, हाँ, मैंने उनके फोटोग्राफ्स देखे हैं, राजकुमार, मिथुन।
अच्छा इतना यूँ भारी काम था उनका। अच्छा ओके। अच्छा उनके मतलब पूरी आर्ट गैलरी में पूरा वो कर रखा होगा।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल। हाँ,
और लीजेंडरी अगर Ghodo में समझे तो आपने कभी सुल्तान को देखा?
सुल्तान सर वहाँ डॉग शो होता था तो हम जाते थे, पर वहाँ घोड़े देखे थे, पर मेरे को नहीं मालूम था कि ये सुल्तान, देखा ज़रूर है।
हाँ हाँ। अच्छा देखा ज़रूर है पर आइडिया नहीं है कि यही सुल्तान है।
हाँ जी जी,
बाकी वो भी अपने आप में एक ज़बरदस्त घोड़ा था।
हाँ सर।
प्रकाश भी आप इतने समय से घोड़े रख रहे हैं, जैसे कि आप 2014 से इस जर्नी में हैं और आप पठान साहब से भी इतने कनेक्ट हैं, पुराने लोगों से भी कनेक्ट हैं।
जी। जी।
आज का सिनेरियो देख के आपको क्या लगता है कि घोड़े रखना कितना आसान है?
सर आसान तो बिल्कुल भी नहीं, पहली बात तो मैं बताना चाहूँगा आसान बिल्कुल नहीं है, बहुत एक चैलेंजिंग जॉब की तरह है, ठीक है।
ठीक है। हाँ हाँ। बिल्कुल।
हम रात को भी सोते हैं तो भी रात को एक दो बजे भी देखते हैं घोड़ों को क्या कर रहे हैं।
बिल्कुल।
चार चीज़ें मोहित जी मैंने पर्सनली महसूस की घोड़ों रखने के लिए साथ अपने को क्या क्या चाहिए।
हम्म हम्म।
पहला है शौक़, आदमी को शौक़ होना चाहिए, शौक़ नहीं और रखेगा तो कोई मतलब नहीं है, ठीक है।
हम्म हम्म।
दूसरा है समय, समय होना चाहिए इंसान को, चाहे उसकी फैक्ट्री वैक्ट्री चल रही है, बहुत बड़ा इंडस्ट्री वाला घोड़े रखा हुआ है, पर उसको जाने का समय होना चाहिए अपने घोड़े के पास भी।
सही बात है।
तीसरा होना चाहिए संयम, बहुत संयम की बात है सर। घोड़ा बच्चा भी लाओगे तो आप यूँ नहीं देख सकते कि यार छः महीने में बड़ा कितना हुआ या क्या हो रहा है, सालों का प्रोसेस है सर। पाँच साल एक बच्चे को भी लाओगे, पाँच साल आपको वेट करनी पड़ेगी, ठीक है।
करना ही है।
और चौथे स्थान पे है सर, आप समझ लो पैसा, क्योंकि खुराक तो सर खानी पड़ेगी घोड़े को, बिना खुराक के आप पॉसिबल नहीं है कि बताऊँ घोड़ा अपन तैयार कर सकते।
तो बिना खुराक नहीं होगी। तैयार कर जाए।
ठीक है, रख रहे हैं बिन आ, कम मैनेजमेंट में रख रहे हैं तो आप समझ लो कि वो घोड़ों की हालत भी वैसी है, ठीक है।
वैसी ही है। पैसा लगा भी देंगे तो भी अगर ये तीन चीज़ें नहीं कर पाए तो घोड़ा नहीं बनेगा।
हाँ इसलिए सर मैंने चौथे स्थान पे ही रखा है पैसा, वो भी मस्ट है, घोड़े की अच्छी वेल मेंटेनेंस।
हम्म हम्म हम्म। वेल मेंटेन के लिए।
आज सर कुछ मान लो कि डॉक्टर अब बुलाना पड़ जाए और कोई बीमारी पंद्रह बीस हज़ार एक सेकंड में चले जाते हैं तो। और मैं और आप समझ लो एक घोड़े का आप समझ लो महीने का मेंटेनेंस समझ लो मिनिमम दस हज़ार से बारह हज़ार, अच्छा वेल मेंटेनेंस की बात करो तो सर ये चार पॉइंट हैं, शौक, समय, संयम और पैसा।
सही बात है। बारह हज़ार वेल मेंटेनेंस है वो। पैसा ये तो आपको करना ही करना है।
हाँ, इन घोड़ों के साथ ये पॉइंट होने चाहिए। जी सर जी।
सही बात है। तो प्रकाश भी आप आने वाले समय में अभी आपके इधर मावली में मेला भी हो रहा है, उसके बारे में थोड़ी सी और जानकारी शेयर करें।
हाँ सर, सबसे पहले तो बहुत खुशी की बात है हमारे लिए कि मेरे मेरा ये विधानसभा क्षेत्र भी मावली लगता है और आपके सहयोग से जैन साहब, गणेश जी गुजर, कपिल जी, लवीश जी सब मिलके बेड़ा उठाया है।
बिल्कुल। बिल्कुल। हम्म हम्म। बिल्कुल।
शो तो देखो सबका है, परंतु जो जिम्मेदारी लेता है वो बहुत बड़ी बात है।
सही बात है।
आज मैं मावली के पास में पर अभी नहीं जा पा रहा हूँ वहाँ, तो आप लोग राजसमंद से भी आके पूरा मैनेजमेंट देख रहे हो तो बहुत बड़ी बात है सर।
सही बात है। बिल्कुल।
जिम्मेदारी उठाना बड़ी बात है और सब मिलकर सक्सेस करेंगे मेला सर।
आप भी सहयोग करेंगे पूरा तो साथ है आप।
बिल्कुल सर, मैं हमेशा साथ हूँ जी।
ठीक है प्रकाश भैया, अभी अपने दोनों में से कोई सेल पे है या फिर अपने आगे कोई प्लान है ऐसा?
सर वो देखेंगे, अभी दोनों से ब्रीडिंग करने का विचार है, अगर होगा तो विचार कर किया जाएगा।
ठीक है।
ऐसा भी कुछ नहीं है, नए जानवर आने चाहिए, जाने चाहिए।
ठीक है। हम्म
आज मैंने बनाया है तो किसी फार्म की शोभा बढ़े, मुझे भी खुशी होगी और अच्छे आदमी के पास जाए, अच्छी ब्रीडिंग हो।
हम्म हम्म। सही सही बात है। अच्छा आदमी, अच्छी ब्रीडिंग हो।
बाकी मुझे मालूम इन दोनों माँ बेटी से कौन से घोड़े खुलवाने क्या करना है।
सही बात है। आपको आइडिया उसका है क्योंकि आपने
मैंने फर्स्ट ही सर टाइम में घोड़ा उड़ाया, सेलेक्ट करके हंड्रेड परसेंट मुझे रिजल्ट मिल गया। हाँ
हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिला। ठीक है प्रकाश भैया, बहुत बहुत धन्यवाद आपका कीमती समय देने के लिए।
जी सर, आप आए सर उसके लिए आपको भी बहुत धन्यवाद Ji.
Thank you, thank you.